तीव्र गति से टाइप करना कंप्यूटर ऑपरेटिंग का एक महत्वपूर्ण भाग है, परंतु टाइपिंग सीखना एक जटिल और लंबी प्रक्रिया है। यदि मैं आपसे ये कहूँ कि किसी टेक्स्ट को टाइप करने की आवश्यकता ही नहीं है, टाइप करने के बजाय आपके हैंडराइटिंग में लिखे हुए टेक्स्ट को कंप्यूटराइज फॉर्म में बदला जा सकता है तो क्या आप मेरी इस बात पर यकीन करेंगे? मुझे लगता है बिल्कुल भी नहीं। परंतु न केवल यह सत्य है, बल्कि अत्यंत सरल भी, इसे आप स्वयं कर सकते हैं। और जब आप ऐसा कर लेंगे तो अनायास ही आपके मुँह से निकलेगा। वाह नमस्कार साथियों, योर डिजीमेंटर यूट्यूब चैनल में मैं अकील अहमद आपका स्वागत करता हूँ। हाजिर हैं हम आपके सामने एक और एजुकेशनल वीडियो के साथ, जो आपकी डिजिटल दुनिया को बदल कर रख देगा। तो बिना देर किए आइए शुरू करते हैं आज का अध्याय। तो शुरू करने के लिए उठाइए पेन और पेपर और कुछ लिख लीजिए। आप साधारण लिख सकते हैं, आप कर्सिव में भी लिख सकते हैं, आप चाहें तो जिस भाषा में चाहें उस भाषा में लिख सकते हैं। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि जिस किसी भी भाषा का आप चुनाव करें, उस भाषा में लिखते समय आपकी हैंडराइटिंग कैसी भी हो, लेकिन प्रत्येक लेटर स्पष्ट होने चाहिए और प्रयास करें कि कहीं पर भी कटिंग ना हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। अब आप इस लिखे हुए टेक्स्ट को स्कैनर से स्कैन कर लें या अपने मोबाइल के कैमरे से ही उसका अच्छे से स्नैप ले लें और वह स्नैप मोबाइल में कहाँ पर सुरक्षित है इसका ध्यान रखें। इसके बाद आप अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउज़र में जाएँगे और सर्च के पास drive dot Google dot com type करेंगे और गो बटन में टैप करेंगे। यह काम आप चाहें तो अपने लैपटॉप और डेस्कटॉप कंप्यूटर से भी कर सकते हैं, परंतु यदि इस काम के लिए आपने मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल किया है तो आपको बता दें यहाँ पर आपको एक महत्वपूर्ण सेटिंग को ऑन करना होगा। अपने मोबाइल के स्क्रीन के टॉप राइट साइड में आप देखें, एक ट्रिपल डॉट दिखा रहा है, यहाँ पर टैप करें, आपको एक मेनू प्रदर्शित होगा। इस मेनू में डेस्कटॉप साइट पर टैप करें। इसके बाद आपके मोबाइल में डेस्कटॉप या लैपटॉप कंप्यूटर की तरह ही ब्राउज़र शो होगा। अब आप अपने ब्राउज़र के लेफ़्ट साइड में देखें, ड्राइव के नीचे न्यू आ रहा है, आप न्यू में टैप करेंगे। न्यू में टैप करते ही सेकेंड ऑप्शन फ़ाइल अपलोड में आप टैप करेंगे। यहाँ से आपको पूछेगा कैमरा या फाइल। यदि आपने अपने डॉक्यूमेंट का स्नैप नहीं लिया है तो आप अभी भी ले सकते हैं। चूँकि मैंने स्नैप ले लिया है तो मैं फाइल में टैप करूँगा, गैलरी में जाऊँगा और उस फोल्डर में जाऊँगा जहाँ पर मेरी फाइल है। यहाँ से फाइल सेलेक्ट करूँगा और सेलेक्ट कर दूँगा। इसके बाद आप देखिए मेरी फाइल अपलोडिंग शुरू हो गया। अपलोडिंग वन आइटम आपके सामने दिखा रहा है। जैसे ही अपलोडिंग कंप्लीट हुआ, राइट साइड में ग्रीन टिक आ रहा है। अब मैं इसे बंद कर दूंगा। अपलोडिंग खत्म होते ही आप देखें आपकी फ़ाइल की एक थंबनेल दिखाई दे रही है स्क्रीन पर। यदि आप कंप्यूटर में हैं तो इस थंबनेल पे माउस का राइट बटन क्लिक करें। मोबाइल में है तो लॉन्ग प्रेस करें। आपको एक शॉर्टकट मेनू दिखाई देगा। इस शॉर्टकट मेनू के सेकेंड ऑप्शन ओपन विथ में आप टैप करें। लेफ़्ट साइड में आपको एक सब मेनू दिखाई दे रहा है। यहाँ से आप गूगल डॉक्स का टैप करके या माउस से क्लिक करके ओपन करें। देखिए, गूगल डॉक्स में आपकी इमेज ओपन हो गई और उस इमेज के ओपन होने के बाद नीचे डिस्क्रिप्शन में जो आपने हैंडराइटिंग से लिखा है, वो टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया। अब आपको टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेना है। यदि आप कंप्यूटर में हैं, तब तो सेलेक्ट करना बहुत ही आसान है। मोबाइल में मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए मैं किसी शब्द पे लॉन्ग टैप करता हूँ तो वह शब्द सेलेक्ट हो जाएगा। अब दो सिलेक्शन हैंडल हैं, इन्हें मैं स्वाइप करके लेफ़्ट या स्वाइप करके नीचे ले जाऊँगा। पूरा टेक्स्ट सेलेक्ट हो गया। ऊपर में आप देखें कॉपी शेयर सेलेक्ट ऑल आ रहा है। आप सेलेक्ट ऑल करके भी यह काम कर सकते थे। मैं कॉपी में टैप करूँगा। अब हम जाएँगे WPS office में। WPS office में जाकर हम वहाँ डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करेंगे। देखिए, मैं WPS office में टैप करता हूँ, राइट साइड में प्लस पे टैप करता हूँ, पहला ऑप्शन है डॉक्यूमेंट में टैप करता हूँ और ब्लैंक डॉक्यूमेंट के प्लस में टैप करता हूँ। ऐसा करते ही कर्सर ब्लिंक कर रहा है, वहाँ पर मैं टच करूँगा और टच करते ही पेस्ट ऑप्शन आएगा और मैं इसे पेस्ट कर लूँगा। पेस्ट करने के बाद ये हमारा डॉक्यूमेंट आ गया है, हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे। डेस्कटॉप में आप इसे माउस का राइट बटन दबा के पेस्ट कर सकते हैं। मोबाइल में आप ऐसा सेलेक्ट करके अब एक एक शब्द को आप चाहें तो अलग अलग उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। किसी भी शब्द को आप चाहें तो बड़ा कर सकते हैं, उसे बोल्ड कर सकते हैं, उसका कलर बदल सकते हैं। इसके बाद आप इसे सेव कर लें, ये डॉक्यूमेंट के रूप में सेव हो जाएगा और आप इसका उपयोग कर सकते हैं। तो यह था तरीका कि कैसे आप किसी हैंडराइटिंग में लिखे हुए अपने मैटर को कंप्यूटराइज टेक्स्ट में बिना टाइप किए कन्वर्ट कर सकते हैं। पूरे प्रोसेस को आइए मैं आपको संक्षिप्त में बता देता हूँ। बहुत ही आसान है। सबसे पहले आप ब्राउज़र से गूगल ड्राइव में जाएँ। गूगल ड्राइव में जाकर अपने डॉक्यूमेंट को उसमें अपलोड कर दें। अपलोड करने के बाद आपको एक थंबनेल दिखाई देगा आपके डॉक्यूमेंट का। उसमें लॉन्ग प्रेस करें यदि आप मोबाइल में हैं तो, यदि लैपटॉप या डेस्कटॉप में हैं तो माउस का राइट बटन दबाएँ। शॉर्टकट मेनू आएगा। ओपन विथ में आप गूगल डॉक्स में टैप करें या क्लिक करें। ऐसा करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट कन्वर्ट हो जाएगा। कन्वर्टेड टेक्स्ट को आप सेलेक्ट करें, सेलेक्ट करके उसे कॉपी कर लें और किसी भी वर्ड प्रोसेसर में यदि आप मोबाइल में हैं तो डब्ल्यू पी एस ऑफिस का उपयोग आप कर सकते हैं। यदि डेस्कटॉप या लैपटॉप में हैं तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का आप चुनाव कर सकते हैं। करने के बाद फाइल सेव कर लें। अब आप इसे चाहें तो एडिट कर सकते हैं, चाहे तो उसकी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। तो है ना आसान? ऐसे ही आसान और बहुत अच्छे ट्रिक्स सीखने के लिए आप जुड़े हमारे YouTube channel your Digimentor के साथ। तब तक के लिए थैंक यू.